मैं तो पहले दूसरे के घर में रहती थी भैया, उनके कच्चे में ही रहती थी उन लोगों के पास।
अच्छा,
तो मेरी है ना अच्छी सुनवाई हुई, मुझे है ना मैंने फार्म भरा, मेरे को घर मिल गया, मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं यही चाह रही हूँ जो मेरी सहायता कर रहे हैं ना भगवान उनको ही जिताए और हम सब उनको ही देंगे।
तो मामा जी को चाह रहे हैं आपकी भाई।
मामा जी को, जी हाँ। और अभी है ना रक्षाबंधन पे ये साड़ी भी उन लोगों ने दी थी हमको।
अच्छा, ये साड़ी भी रक्षाबंधन पर मिली है।
हाँ, और सरकार ने मुझे लाभ दिया, मुझे बहुत अच्छा लगा।
अच्छा,
मेरा भाई से भी बढ़ के वो भाई हैं, मेरा एक भाई ये है, एक भाई वो है।
एक भाई शिवराज जी हैं।
जी हाँ।
तो देख,
वो सब चीज़ दे रहे हैं, पैसे सब चीज़ का लाभ कर रहे हैं, वो कर रहे हैं।
अच्छा, ladli behna yojana आपको भी आ रही है सीधे खाते में?
हाँ, आ रहा है। हाँ, खाते में आ रहे हैं।
मामा का सब काम पसंद आ रहा है। कुटी दिलवाई सबको, लाडली लक्ष्मी का पैसा मिल रहा है सबको, काम भी अच्छा हो रहा है, सबको मिल रहा है।
अच्छा, आपके परिवार में भी मिल रहा है लोगों को?
शिवराज मामा जी।
मामा जी की सरकार चाह रहे हैं जी। अम्मा, आप, आप किसकी सरकार चाह रहे हैं इस बार?
हमें मामा जी चाहिए और काई।
मामा जी चाहिए?
हाँ।
क्यों चाहिए मामा जी?
हाँ, वे अच्छा कर रही है मामा जी और काई।
हाँ, क्या नाम है आपका?
वे अच्छा कर रही है।
रेखा मेहर।
अच्छा, आप भी मामा जी को ही चाह रहे हैं।
जी।
अच्छा,
और मध्य प्रदेश शासन की तरफ से जितनी भी योजनाएँ चल रही है, पात्र व्यक्तियों को सबका लाभ मिल रहा है सर।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है Pyara Hindustan पर। मध्य प्रदेश में चुनावी शंखनाद बज चुका है और इसी बीच आपको बता दें कई सारी योजनाओं का भी जिक्र हो रहा है। आज हमारी टीम जो है वो दूर सुदूर गांव में आई हुई है और सीधे बात करेंगे उन लाभार्थियों से जिनको इन योजनाओं का लाभ मिला है। इस समय जिस गांव में हम मौजूद हैं, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो, अ, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण चलाई जा रही है, उनके लाभार्थी जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। और आप देख सकते हैं कि पक्के मकान जिनकी लगातार बात की जा रही है, पक्के मकान को लेकर के जो जोर दिया जा रहा है, उसी के तहत जो है यहाँ पर इन मकानों का निर्माण किया जा रहा है। और आपको ये भी बता दें कि कोई भी जब योजना बनाई जाती है उसमें कुछ लोग वंचित रह जाते हैं, जैसे प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण है, इसमें भी कुछ लोग जो है छूट जाते हैं, कुछ डिफॉल्टर रह जाते हैं। उनके लिए एक और नई योजना जो है वो यहाँ पर लॉन्च की गई है दो दिन पहले ही मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan जी की तरफ से। पर, अ, यहाँ पर मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana बनाई गई है। जितने भी इस योजना के तहत जिनका नाम छूट गया है, अब ऐसे चार लाख पचहत्तर हजार, अ, लोगों को जिनके पास कच्चे मकान है उनको प्रथम, अ, दृष्टया पहले फेज में जो है ये चार लाख पचहत्तर हजार मकान जो है पक्के मकान मिलेंगे। ये बात करते हैं यहाँ पर गांव के लोगों से जिनको इसका लाभ मिला है और, अ, सीधे तौर पर चुनाव से रिलेटेड भी उनकी राय जानेंगे कि किसकी सरकार वो बनाना चाहते हैं। क्या नाम है आपका?
वर्षा मेहरा।
अ, कौन सा मकान मिला आपको?
ये वाला।
अच्छा, ये वाला मकान मिला आपको।
जी।
कितनी देर पहले जो है बनकर तैयार हुआ ये?
ये अभी सबको मिले थे ना, उसी समय हमको मिला है हमारा भी।
अच्छा, अच्छा,
हाँ, ये इसी समय बन रहा था अगले साल।
अच्छा, एक साल पहले इसी समय बना करके तैयार हुआ है।
हाँ।
जी।
अच्छा, ऐसे गांव में और कितने और भी आपके कुछ मतलब जान जानकार हैं जिनको ये मिला आपके जानने में मकान मिला,
हाँ, बहुत बहुत सारे लोगों को मिले हैं, कम से कम बीस बाईस लोगों को मिल गए हैं।
जो आपके जानकार में उनके बीस बाईस लोगों को?
हमारे ही साथ लगे मिले।
अच्छा, और क्या कहेंगे ये जो पहले कच्चा मकान था आपका?
मैं तो पहले दूसरे के घर में रहती थी भैया, उनके कच्चे में ही रहती थी उन लोगों के पास।
अच्छा,
तो मेरी है ना अच्छी सुनवाई हुई, मुझे है ना मैंने फार्म भरा, मेरे को घर मिल गया, मुझे बहुत अच्छा लगा।
तो देखिए आप सीधे लाभार्थियों से बात कर रहे हैं जो जिनके पास पहले आवास नहीं था, जो जिस नाते सरकार ने योजना शुरू की कि लोगों को आवास मिले, उनका रहने का और साथ में पक्का मकान मिले, कच्चा नहीं पक्का मकान मिले। और जैसे इन्होंने बताया जो लाभार्थी हैं कि पहले कच्चा मकान इनके पास था, उसके बाद सरकार ने इनकी बात सुनी जब इन्होंने फॉर्म भरा और उसके बाद यही आप सामने देख सकते हैं, मेरे कैमरामैन विजुअल्स दिखाएंगे आपको, यही पक्का मकान जो है इनको मिला है।
जी सर।
अच्छा, अभी चुनाव भी आ रहा है, क्या लग रहा है आपको माहौल क्या होगा?
अच्छा लग रही है और मैं यही चाह रही हूँ जो मेरी सहायता कर रहे हैं ना भगवान उनको ही जिताए और हम सब उनको ही देंगे।
तो मामा जी को चाह रहे हैं आपकी वही कि
मामा जी को, जी हाँ, वो हमारी है ना आप सुनवाई भी कर रहे हैं, जैसे हम किसी से दो रुपये नहीं मांग सके तो हमको एक हज़ार रुपया भी मिल रहा है।
अच्छा, ladli behna awas yojana, उसका भी लाभ मिल रहा है आपको।
हाँ, उसका भी मिल रही है हमको, है ना हर बात का लाभ मिल रही है।
तो आप देख सकते हैं ना ही केवल आवास योजना के तहत ladli behna योजना अभी मध्य प्रदेश में जो सबसे, ना ही केवल मध्य प्रदेश में पूरे देश भर में सबसे ज्यादा इस समय जो है प्रचलित है और उसके तहत जो है इनको उसका लाडली बहना का भी जो है यहाँ पर लाभ मिल रहा है।
जी हाँ, और अभी है ना रक्षाबंधन पे ये साड़ी भी उन लोगों ने दी थी हमको।
अच्छा, ये साड़ी भी रक्षाबंधन पर मिली?
हाँ भैया, हाँ हाँ, दी थी राखी बांधने के लिए ढाई सौ रुपया है ना सबके खाते में डाल दिए।
अच्छा, उसमें भी ढाई सौ रुपये बढ़ाया गया, बारह सौ पचास किया गया है। अच्छा, कहाँ गए थे राखी बांधने आप?
राखी तो मैं यहाँ गई थी मुंगालिया, छाप मुंगालिया, और वहीं मुझे साड़ी भी मिली है।
अच्छा, तो ये जितने लाभार्थी हैं सबको ये भी दिया गया रक्षाबंधन पे भाइयों की तरफ से।
हाँ हाँ, लाभ मिल रही है। अब हम चाहते हैं भगवान उनको ही जिताए, क्योंकि हमें बहुत खुशी मिल रही है।
तो
जो चाह रहे हैं ना वही हो रही है, हमें और कुछ नहीं चाहिए। बस वो क्या हमें नीचे से उठा दिया, यही बहुत है हमारे लिए।
यही बहुत है हमारे लिए। और देख सकते हैं लोग खुश भी, वो अंदर से खुशी वो चेहरे पर झलकती है जब।
खुशी है, बहुत खुशी है। उन्होंने ऐसा भी बोला है कि जैसे बच्चों की शादी होंगे तो वो भी लाभ दे रहे हैं, तो हमें और क्या चाहिए हैं?
हाँ हाँ
हम किसी से है ना ये तो नहीं कि दो रुपये मांगेंगे तो वो हमारे कुछ वो समस्या नहीं देखेंगे, पर भैया तो हमारी समस्या भी देख रहे हैं, हमें लाभ मिल रहा है।
हाँ, कन्या विवाह योजना भी चलाई जा रही है, उसमें उसके नाते विवाह भी कराए जा रहे हैं।
जी हाँ, मेरा तो एक ही बेटा है, ये है, और वह की शादी की सोच रही हूँ अब की साल।
अच्छा अच्छा, तो उसमें भी जो सरकारी योजनाएं चलाई जा रही हैं उसके तहत आप देख रही हैं कि हो जाए।
जी हाँ, मैं उनकी सहायता मांगूंगी, क्योंकि मैं तो वैसे भी गरीब हूँ, अकेली रहती हूँ, पति दूर रहते हैं, पास में नहीं रहते, तो मैं बस इसके लिए ही जी रही हूँ।
अच्छा,
और सरकार ने मुझे लाभ दिया, मुझे बहुत अच्छा लगा। मेरा भाई से भी बढ़ के वो भाई हैं। मेरा एक भाई ये है, एक भाई वो है।
एक भाई शिवराज जी हैं।
जी हाँ।
जी, क्या नाम है आपका?
तुलसा।
आपका घर है ये?
हाँ ये सासू सर का है।
अनिल।
जी, आपका, जी आपका क्या नाम है?
शीला।
आप, आपको मिला है मकान सरकार की तरफ से?
हाँ जो आपको मिला।
अच्छा, कितने साल हो गए इसको बने?
हाँ। पर के मिला।
अच्छा, एक, एक साल हो गया मिले हुए।
हम्म एक साल में।
अच्छा, और पहले कहाँ, पहले कच्चे मकान में रहते थे आप?
हाँ कच्चा ही इसमें रहते हम लोग। कच्चे हाँ।
अच्छा, कच्चा सामने ही है अभी भी। अच्छा, ये वाला मकान है। अच्छा, तो ये देख सकते हैं सामने इनका कच्चा मकान था और वहीं पर सामने ही इनको जो है सरकार की तरफ से पक्का मकान बना करके दिया गया है। तो अभी कितना जो है आपको फर्क नजर आता है कच्चे और पक्के मकान में, जो है कितना लाभ मिलता है?
फ़र्क तो आता पक्के में तो पक्के ही रहता कच्चे में गीले में है ना बच्चों को लेके हम लोग तो।
अच्छा, आपका क्या नाम है?
रामचरण मेहरा है।
रामचरण महाराज जी। ये आ, कितने, एक साल पहले मिला ये आप?
हाँ एक साल हो गई इसको।
तो कितना आपको जो है फर्क नजर आता है, कितना लाभ मिल रहा है आपको?
लाभ अच्छा मिल रहा है हमको। कुछ गिरे से लगा है अपन ने, ऐसी बात नहीं है। वो जो दिए उनने, उसके बाद भी गिरे से लगा है हमने।
अच्छा,
एक लाख सत्तर हज़ार गिरे से लगा चुके हैं हम इसमें।
और बाकी सरकार की तरफ से कितना दिया गया?
बाकी एक बीस मिला था सरकार की तरफ से।
अच्छा, यानी कि सरकार ने भी जो मदद की तो आधा आपका उससे सहूलियत मिल गई आपको,
हाँ अपने को सहूलियत मिल गई हमें उस।
सहूलियत मिल गई। अभी चुनाव आ रहा है, दो महीने रह गए हैं, क्या लग रहा है आपको, क्या होगा मध्य प्रदेश?
मध्य प्रदेश में जो अपन देंगे उन्हीं को वोट देंगे, मामा को वोट देंगे अपन।
मामा को वोट देंगे?
हाँ मामा ने हमारी सहायता करी।
अच्छा, क्या मामा जी ने सहायता करी है?
हाँ
ये आवास मिलने में मामा जी ने सहायता करी।
हाँ सहायता करी अपनी।
पहले कच्चे मकान में रहते थे आप?
कच्चे मकान ये है ना, अभी कच्चा मकान है अपना, ये दोनों वो कच्चे मकान में रह रहे हमारे।
अच्छा
हाँ आप जाके देख सकते हो, जैसा ऐसा हो रहा है अंदर भी ऐसा ही है उसके अंदर।
अच्छा अच्छा, तो अभी और भी पक्के मकानों का निर्माण हो रहा है यहाँ?
हाँ हाँ और भी हो रहा है, देखते हैं, सूची तो बना ली थी।
अच्छा, ये सामने भी निर्माण हो रहा है ये।
हाँ
अच्छा, ये वाला भी निर्माण।
वो गुड़िया को मिला, वो खड़ी है।
अच्छा अच्छा, उनको उनको मिला हुआ है। हाँ, मतलब यानी कि निर्माण कार्य चल रहा है यहाँ पर।
हाँ चल रहा है क्या?
और उसके अलावा अब जो ladli behna awas yojana के तहत जो रह गए हैं उनको अब ladli behna awas yojana के तहत जो है राज्य सरकार जो है पक्का मकान देगी।
हाँ पक्का मकान देगी, कब देती है अब देखो तो सरकार के ऊपर है, अब हमारा तो कुछ भी नहीं है, जब शासन दे दे जब ले लेंगे। जयराम साहब जयराम।
देख सकते हैं आप ये जब मध्य प्रदेश आएंगे तो आपको समझ में आएगा कि उनको आखिरकार मामा जी क्यों कहा जाता है। केवल कहा नहीं जाता है, केवल नाम दिया नहीं गया है, वो भाव है, वो लोगों का इमोशन है। वो जैसे इन्होंने बताया कि सगे भाई से भी बढ़कर मानती है। और भी लोग हैं गांव के, उनसे बात करें। क्या नाम है?
मेरा नाम परम सिंह महाराण है सर। और
परम सिंह जी, मैं इस गांव में आया और देखा कि जो योजनाएं हैं सरकार की, काफी लाभ मिल रहा है लोगों को धीरे धीरे। जी अच्छा,
और मध्य प्रदेश शासन की तरफ से जितनी भी योजनाएं चल रही है, पात्र व्यक्तियों को सबका लाभ मिल रहा है सर।
अभी भी आ, जो लोग रह गए हैं उनके लिए और भी योजनाएं निकाली जा रही हैं। जैसे अभी मैं आया गांव में तो कुछ जैसे कुछ वो रहता ही है, कुछ डिफॉल्टर रह जाते हैं, उनके लिए भी प्रधान मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana जो है बनाई गई है और वो सब जो है उसके नाते कच्चा मकान जिनके पास है पक्का मकान ले सकते हैं।
सर उनके फॉर्म लिए जा रहे हैं, सत्रह तारीख से शुभारंभ उसका हो गया है।
जी,
कल अठारह तारीख को दो तीन हितग्राही आए थे, मगर उनका सूची में नाम था और हम ले रहे हैं, कलेक्ट कर रहे हैं फार्म और भरेंगे हम। जितने भी पात्र व्यक्ति है सभी के कलेक्ट करेंगे और सबको ladli behna awas yojana में लाभ दिया जाएगा पात्र व्यक्तियों को।
सबको लाभ दिया जाएगा।
जी सर, जो पात्र हैं।
आइए।
कुछ निकल रहा है ना, योजना निकल रही है, तो मेरे पास मैं किसी दूर से बाहर से ले रही हूँ, मेरे पास अभी नल नहीं है, तो मुझे भी है ना नल की सुविधा होना चाहिए।
जी जी हाँ। अच्छा, हाँ, वो उसके लिए भी योजना निकाली गई है, हर घर हर घर जल मिशन के तहत जो है जल पहुंचाया जाएगा।
अभी तो है ना मैं किसी और से ले रही हूँ क्यों मेरे पास नल नहीं है, अभी तो मैं यहाँ शिफ्ट हुई हूँ, तो इस वजह से मैं सोच रही हूँ मुझे पानी की भी सुविधा मिल जाए।
जी, पानी की भी सुविधा बिल्कुल। और कुछ युवा लोग भी हैं, उनसे बात करें। क्या नाम है आपका?
विपिन मेहर।
यहीं के रहने वाले?
जी।
अच्छा, क्या लग रहा है इस बार चुनाव में, क्या माहौल लग रहा है?
अच्छा माहौल लग रहा, मामा ही आएंगे।
मामा ही आएंगे?
जी।
क्या कारण है, क्यों आएंगे मामा जी?
मामा ये सब कुछ अच्छा कर रहे हैं ना।
सब कुछ अच्छा कर रहे हैं, क्या क्या काम पसंद आ रहे हैं मामा जी?
मामा का सब काम पसंद आ रहा है, कुटी दिलवाई सबको, लाडली लक्ष्मी का पैसा मिल रहा है सबको, काम भी अच्छा हो रहा है, सबको मिल रहा है।
अच्छा, आपके परिवार में भी मिल रहा है लोगों को? बाकी लोगों को मिल रहा है अभी जो जिन जिन का लिस्ट में नाम है, तो ठीक लग रही है आपको ये सरकार?
जी। जी। अच्छा लग रहा।
बाकी Congress वगैरह बाकी पार्टी?
तो नहीं, मामा को ही देंगे वोट।
मामा को ही देंगे वोट?
जी।
अच्छा, इतना प्रेम मामा जी से।
जी। जी, मामा ही सब कुछ कर रहे हैं ना।
अच्छा, मामा ही सब कुछ कर रहे हैं।
जी।
ये गांव के लोगों की आवाज़ आप सुन रहे हैं और कहा जाता है भारत में गांव की लोगों की आवाज़ में जो सच्चाई है वहीं से जो है आप पूरा माहौल समझ सकते हैं। क्या नाम है आपका?
अनिल मेहर सर।
अनिल जी, आप भी यहीं इसी गांव के रहने वाले?
जी हाँ।
आप क्या कहेंगे, आपको क्या माहौल लग रहा है इस बार चुनाव?
सर जैसा चल रहा है बढ़िया चल रहा है एक हिसाब से।
बढ़िया चल रहा है।
बिल्कुल सर।
अच्छा, यही सरकार चाह रहे हैं फिर एक बार?
और नहीं तो क्या सर।
अच्छा, और भी बहुत से दल आ रहे हैं, कह रहे हैं इस बार बदलाव करो।
सर वो तो देखो सब करते हैं आजकल, पर जो सा सब काम सही करेंगे उसी को तो सब कुछ सपोर्ट करेंगे।
हाँ, तो फिर से मामा जी लग रहे हैं आपको?
मामा जी लगे सर।
तो देखिए सीधे तौर पर आ, कुछ आ, महिलाओं से भी उनकी राय एक बार चुनाव से संबंधित जान लेते हैं कि किसकी सरकार वो चाहते हैं। जी, आ, आप किसकी सरकार चाह रहे हैं?
शिवराज मामा जी।
मामा जी की सरकार चाह रहे हैं। जी अम्मा, आप आप किसकी सरकार चाह रहे हैं इस बार?
हमें मामा जी चाहिए और काई।
मामा जी चाहिए?
हाँ।
क्यों चाहिए मामा जी?
हाँ, वे अच्छा कर रही है मामा जी और काई।
हाँ, क्या नाम है आपका?
वे अच्छा कर रही है।
रेखा मेहर।
अच्छा, आप भी मामा जी को ही चाह रहे हैं।
जी।
अच्छा, क्या इतना मतलब क्या प्रेम है मामा जी से कि इतना?
वो हर चीज़ देते हैं जो बोलते हो हम।
पहला नहीं भैया पानी में रहे थे, अब मामा ने पैसा दे दिया तो पक्का घर बांध लिया जो।
हाँ जी।
अब जो बच्चे उन्हें भी दे देगा तो जो बच्चे उन बांध ले वो पूरा पानी भरे हुए कि वहाँ में गीला में रही।
अच्छा,
अब पूरा में सीढ़ आ रही दीवार में कच्चा घर है मट्टी का और का।
अच्छा, एक घर मिल गया, अभी एक और आपको यह है कि मिल जाए तो।
अबे तो चार।
नहीं हमारे पास चार भाई हैं हमें चार ही को चाहिए।
अच्छा अच्छा, जी जी, आप आपको क्या लग रहा है किसकी सरकार आ रही है?
हाँ।
भैया Modi मामा जी आए।
मामा जी आए?
हाँ
अच्छा, क्यों मामा जी क्यों आने चाहिए?
वो सब चीज़ दे रहे हैं पैसे सब चीज़ का लाभ कर रहे हैं वो कर रहे हैं।
अच्छा, ladli behna yojana आपको भी आ रहा है सीधे खाते में?
हाँ आ रहा है। हाँ खाते में ही आ रहे हैं।
अच्छा, कितना 1250 आ रहा है
हाँ पता नहीं अब चेक करा होगा अभी नहीं करा हमने जाके।
हर महीने आ रहा है?
हाँ हर महीने हज़ार रुपये आ रहे हैं अभी तो।
अच्छा, तो इन्हीं की सरकार चाह रहे हैं आपने सुना इस गांव से सीधे तौर पर जो है जो लाभार्थी थे उनसे भी हमने बात की और किस प्रकार से यहाँ पर गांव की अगर बात करें तो तेज़ी से विकास आगे बढ़ रहा है।
हाँ अभी।
बहुत सारे आवास जो हैं वो बनाए गए हैं आवास योजना के तहत, आप देख सकते हैं सीधे तौर पर। और और आवास अभी निर्माण भी उनका चल रहा है, आपको वहाँ से दिखा करके जो है यहाँ पर कंक्लूड करेंगे। एक आवास तो आपने ये देखा जो बना हुआ है और एक ये भी इसके सामने ही दूसरा आवास बना हुआ है। और इस समय अगर बात करें तो एक और आवास का निर्माण जो है वो यहाँ पर चल रहा है। मेरे कैमरामैन आपको विजुअल दिखा रहे हैं कि जो योजनाएं कहीं जाती है ना ही केवल जो है वो कागज़ों में है, यहाँ पर आपको वो योजनाएं जो है वो धरातल पर भी नजर आएंगे। और आप इस आवास को भी देख सकते हैं, ये जो आवास है ये भी प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण जो है उसके तहत यहाँ पर लाभ जो है गांव के लोगों को मिला है। और आगे भी और भी जो इसमें कुछ नाम रह गए हैं उनको भी अब मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana के तहत जो 17 सितंबर से फॉर्म जो है भरे जा रहे हैं, 5 अक्टूबर तक भरे जाएंगे, उनको भी इसका जो है लाभ मिलेगा। दो दिन पहले ही मुख्यमंत्री shivraj singh chauhan जी की तरफ से इसका जो है शुभारंभ इस योजना का मध्य प्रदेश के लोगों के लिए किया गया था। और इसमें बहुत से नाम जो छूट गए हैं, ऐसे 4,75,000 लोगों को इनिशियल फेज में जो है यहाँ पर आवास बना करके सरकार जो है एक बड़ी सौगात देने का काम कर रही है।